इसकी study points लिगुडी में आपका स्वागत है आपको करना क्या है playlist में जाना है playlist में जाकर आप अपने class का playlist को चून कर study करना है जिस topic को चूनना है उसी को पढ़ लेना है like और share जरूर करना है इसकी study point में सभी का स्वागत है इस वीडियो में आप class 9 West Bengal Board का factorization exercise 8.1 को सीखने की कोशिस करेंगे यह यह वीडियो बहुत important वीडियो है क्योंकि factorization पर जो zero method है या trial method है उसकी basics और उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल पाईगी तो चलिए शुरूर करते हैं और इस polynomial का इस format में अगर है power 3 वाला तो आप x की value को मालीजे 1 2 3 4 या minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 basically 4 तक में ही solve हो जाता है उसकी value निकल आती है इसलिए मैंने इतना ही तक बताया है आप इन values को consider करके आप बैठाए जो polynomial आपको दिया हुआ है उसमें बैठाएगा तो उसकी value जिस value को बैठाने से सुरू कीजेगा कि तो 1 से 1 में नहीं होगा तो minus 1, 2 में फिर 2 में नहीं होगा तो minus 2, फिर 3, फिर minus 3, फिर 4, minus 4 इस तरह से बैठाते हुए क्रम में mind calculation कीजे और mind calculation नहीं होता है तो आप exactly put कीजे उसमें और value 0 निकल गया, 0 जब निकल जाएगा मतलब पूरा polynomial equal to 0 आ गया, यही आपका target है कि जब 0 आ जाएगा तो जीज value से 0 आया, वही एक साथ में एक साइड में आकर जो polynomial त्यार करेगा, वही इस polynomial का एक factor बन जाएगा, उमीद है आपको समझा पा रहा हूँगा मैं, यह बहुत important चीज है, 0 method करने का मतलब ही यह होता है कि आप कैसे करके उस polynomial का value 0 त्यार कर लें, उसी के बाद में factorization करना शुरू करना होता है, मालीजे आपके पास एक question है, x q minus 3x plus 2 यह दिया हुआ है, इसका गुनंखन निकामना है, पावर 3 है, तो आप जान लीजे कि इस format में दिया हुआ है polynomial, आप इसका factorization करना है, आपके पास और भी method है, उस पर हम लोग चर्चा बाद में करेंगे, किन्तों फिलहाल हम लोग 0 method प बैठाएं, तो देखें, मैं 1 पर concentrate करहा हूँ, 1 पर x का value दिखा रहा हूँ, तो देखें, x की value 1 बैठाएं, तो बैठाने के बाद में आपके पास इस तरह का त्यार हो गया, तो आप क्या देख रहे हो, आप देख रहे हो कि इस पूरे expression का value equal to 0 हो गया, मतलब x equal to 1 है, x equal to 1 है, इसका मतलब क्या हुआ, x minus 1 equal to 0, तो आप क्या बोलेंगे, x minus 1 एक उत्पादक है, या एक गुनंखंड है, किसका, ये जो है, इसका एक उत्पादक कौन है, x minus 1 है, आपने इस चीज़ को ग्याद कर लिया, आपका target ही होना चाहिए, सबसे पहला target कि कि कितना value मैं पावर 3 देखते ही, आप कैसे पहचानेंगे कि इसमें 0 method यूज़ करना है, ये बहुतों में questions रहता है, बहुत बच्चों के दिमाग में गुंते रहता है कि हाँ, कैसे करके करेंगे, और ये इसी ती सी बात है, पावर 3 देखना है, पावर 3 है, मतलब आप 0 method यूज़ कर सक दाएगा, दूसरा जो आपको करना है, वो इस तरह से कीजिएगा, देखें, xq-3x-2 इसको लिख लिए, आप करना क्या है, x-1, x-1 इसको तीन बार लिख लेना है, इसको तीन बार लिख लेना है, थर्ड लाइन में, first line में question, second line खाली, third line में तीन बार लिख लिए, उसके इसको कितना से बुना करेंगे, इस x को ताकि xq मिले, तो आप जानगे, x-2 से बुना करेंगे, x-2, x-1, कितना हो गया, x-2, किन्तु आप देखें, उपर x-2 है, नहीं है, नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर आपको यह माइनस में है, तो यहाँ पर प्लस वाला x चाहिए, त आप तो कितना हो जाएगा, x-2 हो जाएगा, देखें, प्लस x-2, तो x-2, x-2 कट गया, यह टागेट आपको रफना है, फिर यह वाला इसको गुना किया, तो कितना हो गया, माइनस x, अब आप देखें, यह माइनस x हो गया, आपके पास x कितना है, 3 है, सौटेस कितना हो ग तो देखिए, तो 2x-2x, 1x, कितना हो क्या? 3x, देखिए, minus x-2x, minus 3x, त्यार हो गया न? आब इसको गुना कि हÎका, minus minus plus plus 2, और देखिए, इस line में, इस line से इस line पे आ जा रहे हैं, तो इतना तर आपका 5x-1, factorization हो गया अगर यह वाला हिस्टा फिर ब्रेक होता है तो आप फिर प्रोसीड करेंगे नहीं होता है तो यह नहीं पर इसका solution खतम हो गया इसका मेड़र क्या factor हो सकता है मैंने किया क्या किया इसको दो और एक में तोड़ दिये देखिए टू एक्स में से एक एक्स गया तो कितना मिल गया देखिए मिल गया एक और गुना करने से टू मिल गया ठीक है तो अब कितना हो गया एक्स माइनस वान यहां पर कॉमन ले लिए एक्स कॉमन गया तो यहां पर कितना बचा प्लस टू यहां पर माइनस वान लिए कित इसका गुनन खंड कर सकते हैं तो आपने क्या देख लिया कि पहला टागेट आपको एक उत्पादक है उसको निकालना पड़ेगा विदायल पाप पॉलिनोमियल की मदद से ठीक है पॉलिनोमियल में जो आप 0s निकालने का सीखे थे उसकी मदद से आपको निकालना पड़ेगा इसको solution में आपको डालना पड़ेगा नहीं तो x-1 कहां से आ गया वो आप बता नहीं पाएंगे इसको कर लिजे उसके बाद में फिर इसको शुरू कीजे देखिए अब next question हम लोग देखते हैं question है xq plus 2x plus 3 यह वाला polynomial है इसका गुननखंड निकालना है उत्पादक निकालना है तो 0 method के तरद आपको क्या करना है value put करके check कर लेना है कि किस से इस पूरे का value 0 आ रहा है आप में minus 1 बठाया तो minus 1 बठाने से आपका पूरा इसका value 0 आ रहा है तो देखिए minus 1 यहाँ पर x के जब माइनस 1 यहाँ प्लस 3 तो minus 1 minus 2 plus 3 3 minus 3 0 तो x equal to minus 1 अगर है तो पूरा expression का value कितना हो रहा है 0 हो रहा है तो यह 1 जब इधर आ जाएगा इसका मतलब क्या होगा x plus 1 equal to 0 यहाँ पर therefore हम भोलें therefore x equal to minus 1 x plus 1 equal to 0 x plus 1 क्या है एक उत्पादक है उत्पादकों में से एक उत्पादक है इसका या एक गुननखंड है ठीक है x q plus 2 x plus 3 आपके पास दिया हुआ है तो आपने क्या किया तीन बार x plus 1 x plus 1 x plus 1 लिख लिया अब कितना से गुना करेंगे तो x q मिलेगा आपके पास तो यह वाला है नहीं तो क्या करना पड़ेगा इसको gap करना पड़ेगा eliminate करना पड़ेगा तो x से x को गुना किया देखिए x अपनी मर्जी से फिल लिखे है आप x x square इन्टो यह plus है तो माइनस रहेगा तब ही तो कड़ेगा इसले माइनस तो यह multiply हुआ तो माइनस x square हो गया तो यह दोनों कड़ गया आप देखिए x इंटो 1 यह plus minus कितना हो गया माइनस x अब आप देखिए x तो कितना है 2x है आपके पास केवल एक माइनस x मिला है इसले 3 से बुना किया 3 x 3 x हो गया 3 x 1 3 हो गया देखिए 3 में से एक गया 2 मिल गया और यह plus 3 मिल गया यहाँ पर भी तो आप common ले लिए x plus 1 common ले लिए x plus 1 x square minus x plus 3 बच गया आप चाहें तो इस question को आप ऐसे भी कर सकते थे आप चाहते की नहीं मैं इस portion को ऐसे नहीं करूँ इसको आप क्या करते ही इसके जगा में x plus 1 से इसको divide कर देते हैं इस तरह से यहाँ पर किता होता है x square आता फिर x cube plus x square फिर याद कीजिए class 8 में जैसे आप सीखे हैं तो minus x square plus 2 x फिर इसको किता हैं से divide करते हैं minus x से तो किता हो जाता है minus x square minus x फिर यह किता हो जाता x देखें change of sign किता हो जाता 3 x और यह 3 नीचे आ गया फिर plus 3 से गुना करते हैं किता हो जाता 3 x plus 3 change of sign होता फिर यह पूरा आप कर जाता तो आपके पास क्या आ जाता इस पूरा expression को लिखते और उसके बाद में आपको क्या लिखना होता equal to x plus 1 और इधर का x square minus x plus 3 आप चांते हैं तो ऐसे भी कर सकते हैं x cube minus 19 x minus 30 तो यहाँ पर फिर ले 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 थे को यंक minus 2 2 में रखेंगे तो 1 नहीं रहा है मैंने check कर लिया इसलिए मुझे check-in करने के बाद ने पता चल गया कि minus 2 पर ही होगा तो minus 2 मांते x का value तो देखें minus 2 all cube यहाँ पर minus 2 फिर यहाँ पर minus 30 जैसे हैं वो यह से उतार दिए तो देखें 19 गुना 2 38 minus minus plus और यहाँ पर 2, 2, 2 गुना करेंगे 8 होगा minus में तो 38, 38 यह देखें 38 यह minus 30 और minus 8 38 38 और 38 देखें plus minus कर गया तो 0 तो x बरावर कितना होगा minus 2 तो x plus 2 बरावर कितना होगा 0 इसका मतलब होगा कि x equal to minus 2 ही पूरे value को 0 दे रहा है तो इसलिए यह 0 method का ला रहा है तो x plus 2 equal to 0 तो x plus 2 एक उत्पादक है एक गुननखंड है इसका ठेक है अब इसके बाद में जो करना है उस चीज़ पे एकदम ध्यान देना है x plus 2 को तीन बार लिख लेना देखें यहाँ पे x plus 2 x plus 2 x plus 2 तीन बार लिख लिए अब ऐसा x square या x ऐसा लिखना है ताकि गुना करने से उपर वाला मिले तो देखें x square लिखते है तो x square गुना x कितना हो गया x cube हो गया फिर x square इंडू 2 2 x square हो गया अब यह आया तो यह तो आपके पस square वाला है नहीं इसलिए इसको क्या करना इसको eliminate कर देना x square को तो x को कितना से गुना करेंगे तो 2 x square आएगा तो 2 x से तो 2 x हम लोग इसको x से गुना किये 2 x को तो 2 x square आगया तो यह plus में है यहाँ पर minus यह तभी कटेगा तो इसलिए आप यह minus sign बढ़ा दिए तो minus कट गया तो 4 x मेरे पास यहाँ पर minus में है यहाँ भी minus में है तो देखे 4 x minus 4 x यहाँ पर 19 x ठीक है तो 15 कम है तो 15 मुझे चाहिए इसलिए इसको गुना किये कितना 15 x से 15 से minus 15 minus 15 गुना x minus 15 x यहाँ पर आगया तो 4 x और 15 x मिलके 19 x हो गया ना फिर यह वाला गुना हुआ यहाँ पर तो minus plus minus 15 गुना दो 30 तो देखे यहाँ पर जो आया इस लाइन में जो भी यह सब इसके रेस्पेक्ट में सही है अब आप इसको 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 common निकाल दिये बाहर निकल गया तो यहाँ पर बच गया x square यहाँ पर बच गया minus 2 x और यहाँ पर minus 15 तो यह वाला आप देखे square वाले term में आ गया आया ना अब इसको देखना है कि क्या middle term factor में यह तूट रहा है तो देख रहे हैं तूट रहा है देखे 2 x कितना में 5 और 3 में टूट रहा है यह देखे 5 गुना 3 15 और 5 में से 3 गया 2 मिल गया ना तोड दिया है यहाँ पर फिर इन दोनों में common लिए इन दोनों में कितना होगा x common तो x यहाँ पर बच जाएगा minus 5 ठीक यहाँ पर 3 common ले लिए इन दोनों में minus 9a square plus 3a plus 2 तो यहाँ पर फिर इसी तरह हम लोग consider कर लिए कौन सा नमबर एक को हम लोग ले लिए ए बरावर एक मानते हैं मानने के बादे देखे यहाँ पर 1 यहाँ पर 1 यहाँ पर 1 एक जगह में 1 1 लिग दिये तो देखे यहाँ पर 4 यहाँ पर 9 यहाँ पर 3 यहाँ पर 2 तो देखे 4, 3, 2, 9 फिरे 9 9 में से 9 गया 0 तो a बरावर कितना हो गया 1 तो a minus 1 equal to 0 तो a minus 1 एक उत्पादक या गुनन खंड है पता चल गया ठेक है यहाँ पर आपको समझने वाली चीज क्या देख रही है कि इस जगह पर जब आप value बैठा रहे है क्यों बैठा रहे है यह 0 आ रहा है किस से आ रहा है 1 से आ रहा है बोलकर सारा calculation ऐसे हुआ चुकि यह power 3 यहाँ पर है यहाँ पर 2 है power में ठीक है तो सब को गुना करने से वही 1 ही रहेगा है ना तो इसलिए हम लोग फटा फट करके बता दिए 0 आ गया फिर A वाला लाइन तक सोच लिए हम लोग कि A-1 एक उत्पादक है अब देखे A-1 A-1 कितना बार लिख लिए है तीन बार लिख लिए है ठीक है तीन बार यहाँ पर लिख लिए आप देखे कितना से गुना करने पर मुझे 4AQ मिलेगा तो 4A2 से गुना कर रहे है 4A2 गुना A 4AQ फिर 4A2 माइनस 1 कितना हो गया 4A2 माइनस में ही अब देखे यहाँ पर A2 है मेरे पास कितना है 9 है मेरे पास के उलचार है 5 की कमी है इसलिए यहाँ पर 5A से गुना किए 5A गुना A 5A2 आ गया चुक्ति मुझे माइनस में चाहिए इसलिए इसको माइनस ले लिए A देखे माइनस ठीक है तो माइनस 5A2 फिर माइनस माइनस प्लस हो गया है यहाँ पर 5A इंटू 1 5A ठीक है फिर यहाँ पर देख रहे हम यहाँ पर 5a मिला है किन्तों मुझे यहाँ पर कितना चाहिए 3 चाहिए तो 2 कम करना पड़ेगा इसलिए 2 से गुना किये हाँ यहाँ पर 2 into a 2a यह प्लस में है यह भी प्लस में है मुझे इसको 2 घटाना पड़ेगा इसलिए minus लिए minus 2a आगया minus minus plus यह वाला plus 2 ठीक है तो देख रहाँ उपर वाला लाइन और यह वाला लाइन से मिल गया अब देखेए a minus 1 a minus 1 common निकाल लिए तो यहाँ पर 4a square minus 5a यहाँ पर minus 2 बच लिए तो यह इसका answer हो गया ठीक है तो इस तरह से आप 0 method वाले जितने भी questions है एकदम ध्यान से इस step को अगर ध्यान से दिमाग में बठा कर रखते हैं इस step सब को तो आपका यह question कभी भी miss नहीं होगा plus 11a square plus 4a minus 2 यह दिया हुआ है आप यहाँ पर a की value 1 में चेक किये नहीं हुआ minus 1 में देखे yes we are getting the value 0 है ना इस polynomial का value कितना निकल का 0 निकल रहा है किस पर minus 1 बैठाने से देखे minus 1 बैठा रहे है यहाँ पर question लिख लिए है यहाँ पर minus 1 minus 1 यह plus minus minus 4 into 1 4 हो गया यहाँ पर plus 1 हो गया 11 into plus 1 11 यहाँ पर minus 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 थीन बार तो minus 1 होगा odd number है बोलकर तो 5 5, 4, 2 11 और यहाँ पर 11 तो 11 में से 11 गया 0 तो a equal to कितना होगा minus 1 पर ही इस पूरे expression का value 0 हो रहा है इसलिए 1 plus 1 equal to 0 होगा मतलब a minus 1 एक उत्तपादक है या एक गुनानखंड है इसका ठेक है तो हम लोग इस question को फिर लिख लिए और a plus 1 a plus 1 a plus 1 को तीन बार लिख लिए अब कितना से गुना करेंगे a को ताकि 5 a q मिले तो 5 a square से देखे 5 a square into a 5 a q 5 a square plus 1 5 a square आगया ना किन्तु यहाँ पर 11 square में a square में तो 6 की कम है इसलिए यहाँ पर 6 a को a से गुना किये देखे 6 a into a 6 a square तो यह 6 और 5 मिलके 11 square हो गया फिर 6 a into 1 6 a आगया plus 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 किन्तु मेरे पास a के respect में कितना है 4 है तो यहाँ पर 6 जादा है तो 2 कम करना पड़ेगा तो इस 2 को यहाँ पर लिखकर a से गुना किये 2 into a 2 a हो गया माइनस में रखे ताकि 6 में से 2 गया तो 4 मिल जाएगा plus minus minus plus minus 2 into 1 2 अब देखे हो गया उपर का सारा चीज मिल गया उसके यहाँ पर a प्लस 1 कॉमल ले लिए तो a प्लस 1 into 5a स्कार plus 6 से minus 2 इस तरह से हम लोग जो गुनन खंड है 8.1 9 का खतम करते हैं उमीद कर रहा हूँ आपको 0 मैथर्ट पर बेस्ट किया हुआ यह सारे कोश्चन समझ में आ गए होंगे तो भी अगर कुछ डाउट हो तो आप comment box में जाकर जरूर लिखिएगा ताकि मुझे पता चल जा